नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। अच्छे से पूरी तरीके से मैं इसमें बताऊंगा कि किस तरीके से आपको नाप लेना है और किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो पसंद आए वीडियो को Like जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए तो subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहली बात मैं आपको बता दूं, अगर आप Pant ki naap ले रहे हैं या फिर शर्ट पैंट की किसी की भी नाप ले रहे हैं, ठीक है, तो उसमें क्या करें, सबसे पहली चीज़ है पैंट में कि आप अगर वो आए बंदा तो उसकी जो अगर पर्स पर्स जो है वो बैक पॉकेट में रखी हो तो उसकी पर्स और जो बेल्ट लगाए हो, अगर बेल्ट लगाए हो तो तो ये दो चीज़ें उसकी निकलवा दें। क्योंकि क्या होगा, जब हिप नापेंगे ना तो उसमें जो है वो पर्स जो है वो उठी हुई होएगी तो हमारी हिप जो है नाप गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। और बेल्ट से भी जब हम इंची टेप डालेंगे तो बेल्ट के ऊपर अगर इंची टेप चढ़ गया तो भी गड़बड़ हो जाएगी। सबसे पहली चीज़ तो इन चीज़ का ध्यान रखें, ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज़ ये है कि उससे पूछ लें कि किस तरीके की आप पैंट पहनेंगे, ठीक है। वो अगर बता दे कि हाँ इस बेल बॉटम पहनेंगे या बेगी पहनेंगे, ठीक है, तो उसी प्रकार से आपको लेनी है नाप। और उसके बाद तीसरी चीज़ ये है कि आप उससे पूछें कि ये पैंट जो है आपकी ठीक है या नहीं है, जो आप पहने हैं, जो आप पहने पहन के आए हैं। तो वो अगर कहे ठीक है तो ठीक उसी हिसाब से आप उसकी नाप लें, ठीक है। और चौथी चीज़ ये है, आप वो अक्सर क्या होता है, हम पैंट पहनते हैं तो वो नीचे खसक जाती है, ठीक है, चलने फिरने में थोड़ी सी। तो अगर वो नाप ले रहे हो तो उससे कह दें कि जो है यहाँ पे पैंट बांधते हैं आप, उसी वहीं पे आप इसको बांध लें, ठीक है। तो वो जो है ऊपर बढ़ा के बांध लेगा। क्योंकि अक्सर होता क्या है, जब आप नाप लेंगे और वो उसके नीचे पैंट खसकी हुई है, किसी की भी आप नाप लेंगे तो आपने वहाँ से ले ली तो आपकी इस पैंट की लंबाई छोटी हो जाएगी। इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें, ठीक है। अब आगे की मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है। सबसे पहले आप लंबाई नापें उसकी, ठीक है। वो जब ऊपर खसका लेगा उसके बाद जो है आप वहाँ से लंबाई नापें, ठीक है, नीचे तक, ठीक है। अपनी लंबाई आपने नाप ली। फिर उसके बाद क्या करें आप कि जो उसकी पैंट है वो उसकी लंबाई अगर उससे पूछ लें फिट है इसकी, ये लंबाई आप जो पहने हैं वो सही है, वो कहें सही है, तो आप उसकी पैंट की लंबाई की नाप ले लें। मैंने आगे वीडियो में आप देखेंगे तो मैंने जिस हिसाब से लिया आप उस हिसाब से लें, ठीक है। तो आप लंबाई ले लें। फिर लंबाई की बात हो गई, उसके बाद अब बात करते हैं कमर की, ठीक है। तो कमर भी इसी तरीके से लें। कमर आप पहले अपनी आप एक बार ले लें कमर की नाप, ठीक है, जहाँ पे वो बांधे हुए हैं वहाँ पे, ठीक है, अच्छे से। और कमर में जो है हल्की सी हल्की सी आधा इंच आप लूज नापें, ठीक है, थोड़ी सी लूज नापें, क्योंकि सीलिंग के बाद जो है वो सुकड़ जाती है, ठीक है। तो आप उस तरीके से नापें और उसके बाद जो अगर वो पैंट पहने तो उसे पूछ ले ये आप पैंट पहने हैं तो ये ठीक है इसकी कमर या नहीं है। अगर वो कहे टाइट है या ढीली है तो आप उसी हिसाब से रखें। अगर वो कहे सही है तो आप जो है उसकी पैंट की जो है आधी बेल्ट नाप लें, ठीक है। जैसे मैंने आगे वीडियो में आप देखेंगे तो उसमें हमने नापी है, ठीक है, उसी प्रकार से आप नाप लें। तो आपकी ये जो नाप जो है वो कभी भी गड़बड़ नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि अपने हिसाब से आपको नहीं चलना है। आप उससे पूछते भी जाएं, क्योंकि उससे क्या होगा कि उसके नाप की पैंट बनेगी ना तो वो है अपने हिसाब से बताएगा आपको सब कुछ, ठीक है। और अपने हिसाब से भी आप देखें और उसके हिसाब से भी आपको चलना होगा, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं हिप की, ठीक है। तो हिप तो आप जिस हिसाब से कम से कम कमर से चार या पाँच इंच का इसमें गैपिंग होती है, आप उसी हिसाब से उसका अंदाज़ा लगा लें, ठीक है। तो उसके बाद बात करते हैं मोहरी की। तो मोहरी वो अगर जितनी पहने हो पैंट की, उससे अगर पूछ लें कि अगर मोहरी ऐसा ही है आपकी नहीं, अगर वो कहे कम ज़्यादा रखने हैं तो उसी हिसाब से आप उसकी कम ज़्यादा रख दें, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं रान की, ठीक है। तो रान जो है, रान के उससे पूछ लें कि आप जो पहने हैं रान ये ढीली है या टाइट है या सही है, ठीक है। अगर वो कहे सही है तो उसी हिसाब से आप उसकी नाप लें, जैसे कि मैंने आगे ली है, ठीक है। और अगर वो कहे इसकी ये टाइट है तो आप ढीली करके भी ले सकते हैं, या टाइट अगर ढीली बताए तो आप थोड़ी सी टाइट करके भी ले सकते हैं। इसी हिसाब से आपको नाप लेनी है, ठीक है। और इससे क्या होगा, आपकी बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी पैंट। तो होता क्या है, अगर आप सब कुछ अपने हिसाब से रख देंगे, ठीक है, तो उसके मन की नहीं बनेगी, क्योंकि वो जैसी पहनने को होगा आप वैसी नहीं उसको दे पाएंगे, क्योंकि सब कुछ अपने मर्जी से आप रख देंगे, मोहरी, ठीक है, रान सब कुछ, और ढीली टाइट भी जो है अपने हिसाब से रखेंगे। कभी कभार ऐसा होता है कोई ढीली पहनता है, कोई टाइट पहनता है, कोई कैसे ही पहनता है, तो आप उसी हिसाब से उसको चलें। अपनी मर्जी से यहाँ पे नहीं चलना के होता है, संग में उसकी मर्जी भी दिखाना होती है, ठीक है। तो दोस्तों आगे हम देखेंगे कि किस तरीके से हमने नाप ली है और आप भी इससे आप अच्छी खासी इसको सीख सकते हैं। तो जब पैंट पहने यहाँ पे, यहीं पे बांधते हो ठीक है।
जी।
ये पैंट की लंबाई सही है?
सही है।
ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये पैंटें जो है बांधते हैं। आप यहाँ इसी तरीके से पूछ लें पहले कि यहाँ पे आप पैंट जहाँ पे बांधते हैं वहीं पे अक्सर होता क्या है कि लोग पहनते हैं तो वो नीचे खसक जाती है पैंट, ठीक है। तो अगर वहाँ से आप नाप ले लेंगे तो पैंट आपकी छोटी हो जाएगी। इसलिए आप क्या करें, तो पहले आप उनसे पूछ लें कि यहीं पे बांधते हो और ना बांधते हो तो बांध लें वहाँ पर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अब हम इनकी लंबाई नापते हैं, तो यहाँ पे नीचे तक ऊपर से यहाँ तक आप देख सकते हैं इनकी लंबाई चालीस आ रही है, ठीक है। तो चालीस आ रही है, तो हम यहाँ पे अब इनकी भी नापेंगे, इससे हमें अंदाज़ा ये लग जाएगा कि जो है हमारी जो नाप है वो सही आ रही है नहीं सही आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी ये जो पैंट पहने हैं इनकी भी लंबाई चालीस ही है, तो इसका मतलब लंबाई ठीक है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको लंबाई नापना है। अब हम कमर की बात करते हैं, कमर नापते हैं। तो कमर हम इस तरीके से, हमें बेल्ट के ऊपर नहीं लेना है, ठीक है, क्योंकि बेल्ट के ऊपर लेंगे तो हमारी ये टाइट हो जाएगी। तो हम यहाँ पे इस तरीके से लेंगे और यहाँ पे, ठीक है। तो ये इस तरीके से आ रही है, आप देख सकते हैं साढ़े सैंतीस आ रही है, ठीक है, साढ़े सैंतीस आ रही है। अब हम क्या करेंगे, ये पैंट पहने हैं ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो हम एक बार यहाँ से हम इनकी पैंट की बेल्ट जो है वो नाप लेंगे, ठीक है, पीछे तक।
ये देखिए ये आधी है, ठीक है, साढ़े सैंतीस है, ठीक है, तो हम साढ़े सैंतीस ही रखेंगे। तो इससे हमें यह अंदाज़ा लग जाता है कि ये जो पैंट पहने हैं उसी हिसाब से आपकी आनी चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों हम हिप नापते हैं, ठीक है। हिप की क्या है, हिप जो है कमर से कम से कम चार इंच बढ़ती आप रखें, चार से पाँच इंच, किसी किसी की ज़्यादा भी होती है लेकिन किसी किसी की नहीं होती है, ठीक है। अब मोरी की बात करें तो मोरी इतनी सही है,
सही है।
तो ठीक है। तो आप इस तरीके से यहाँ पे मोरी नाप लें। पहले आप पूछ लें कि ये सही है नहीं सही, अगर कम ज़्यादा हो तो वो खुद ही ग्राहक जो होते हैं वो खुद ही बता देते हैं हमारी कम रखनी है ज़्यादा रखनी है, ठीक है, इस हिसाब से रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मोरी आप देख सकते हैं सत्रह है, ठीक है, तो आपको सत्रह ही रखनी है। तो दोस्तों अब जो है हम यहाँ पे रान नापेंगे, ठीक है। तो रान यहाँ पे, रान इतनी ढीली सही है,
सही है।
तो रान आप देख सकते हैं साढ़े अट्ठाईस है, ठीक है। तो इसकी पैंट की भी आप एक बार नाप लिया करें तो उससे क्या होता है अंदाज़ा लग जाता है, ठीक है। साढ़े अट्ठाईस यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे इस तरीके से, इस तरीके से खींचेंगे आप और यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं साढ़े अट्ठाईस है, ठीक है। और साढ़े अट्ठाईस हमारे यहाँ पे आ रही, प्लेटों वाली है ये इसलिए, ठीक है। तो इसी तरीके से नापनी है। और दोस्तों ये जो नाप है, ये जो लटक की नाप है, आप किस तरीके से नापें, इंची टेप यहाँ पे आप रखेंगे इस तरीके से, और जो है जहाँ पे पैंट बंधी है, ठीक है, और उसके बाद जो है आप नीचे तक यहाँ पे नाप लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे उनतीस आ रही है, ठीक है। और वैसे ये लटक जो है ये सब में नहीं नापनी पड़ती है, जब कोई बताता है, ठीक है, तो उसी हिसाब से तभी नापनी पड़ती है। कोई बहुत ज़्यादा जैसे पेट जिसका निकला हुआ है और लंबाई बहुत कम है तो उसकी नापनी पड़ती है, सबकी नहीं नापनी पड़ती है, सबकी हम अपने हिसाब से रख देते हैं जब मैं कटिंग में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी हिसाब से आपको नाप लेनी है। और दोस्तों इसका वीडियो जो है, इसका कटिंग का जो वीडियो है बैगी पैंट का, दो प्लेटों वाली पैंट का, ठीक है, मैं अगले पार्ट में इसको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको काटना है और उसके बाद इसकी स्टिचिंग मैं स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल आपको समझाऊंगा, जिससे कि आपकी अच्छी खासी आप जो है सही से पैंट बना सकते हैं। क्योंकि होता क्या, अगर जब आपकी नाप ही गड़बड़ अगर हो गई ना तो फिर आप कितनी भी अच्छी पैंट बना दें कोई फ़ायदा नहीं है। तो दोस्तों इसीलिए मैंने सोचा कि आप नाप का भी वीडियो मैं डाल दूं। तो दोस्तों वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को Like जरूर करें, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ठीक है दोस्तों। तो मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।